जीलो की नगरी भोपाल भी बताते हैं आपको अबी हम आगे चलके आप आप जीलो की नगरी भोपाल में आप सभी लोगों का हर्दिक स्वागत है यह इसकी डिजाइन रखी है एरपोर्ट के बाजू में यह गार्डन छोटा तस्तित है आप लोग देख सकते हैं यहां के बाद फिर हम अंदर जाएंगे इंटर करेंगे अंदर के लिए तो यह रोड अंदर यह बाइक बगरा जा रही है यह अंदर के लिए गया है उपर जाके फिर एरपोर्ट बगरा वहाँ पर सब चीज मिलेगी आपको जाने आने के लिए वहाँ भी घूमने देते हैं कोई दिक्काद नहीं दस रुपे का टिकेट लगता है इसके बाद घूम सकते हैं आप लोग पार्किंग वगरा सब अंदर ही है यह वापसी का रास्ता है और यह उस साइड आने का रास्ता है और यहाँ पर सामने टिकेट लगता है अंदर दस रुपे का घूमने का एरपोर्ट हवाई अड़ा पर तो गाइज यह आप लोग देख सकते हैं यहाँ से उपर आने का रास्ता है यह भौपाल एरपोर्ट यह देख सकते हैं यहाँ का खूपसूरत नजारा यहाँ पर कोई भी इसे गूमने आ सकता यह गाड़ी वगएर आ रही है और यह जो है यहाँ पर पार्किंग है नीचे और आप लोग देख सकते हैं और अभी हम आपको सामने चल के बताते हैं बकाइदा और उतरने का भी पूरा का पूरा अभी और आप लोगों को आगे बताते हैं यहाँ तक तो अपन उपर बकाइदा यहाँ से आ सकते हैं और यहाँ पर सावारी उतार के वहाँ पर सामने और नीचे जा सकते हैं आप लोग देख सकते हैं राज भोज हवाई अड़ बहपाल आगे आप लोगों को बताते हैं इसकते हैं सामने बिजश्ट फिल्टी मंदर धिख रहा है यह किये पहाड को पर निर्वार है यह ग outlets यह ओपर भूमने की काफी जगा है ओप देख सकते हो आप लोग बकैदा और गाइस नीचे की गहराई तो आप लोग देख सकते हो ये सामने पूरा भॉपाल है ये सामने इस तरीके से इसको बनाया गया है है एरपोर्ट को सामने बिलेट्री के जवान बगएरा सभी लोग हैं और सामने हेलिकॉप्टर वगएरा भी अरोप्लैन वगएरा भी हम आपको दिखाते हैं आप लोग देख सकते हैं बकाइदा यह हवा में लहराता हुआ कितना क्यूट लग रहा है अपव्लों सकते हैं यह अर्पोर्ट पर ही यह देख सकते हैं उतरता हुए ब्रकों हेलिकॉप्टर यह देख सकते हैं आप लोग इसको जूम कर दिया है देख लीजिए आप बिल्कॉई यह आया जुश्ट कितना अगया देख सकते हैं आपमनों यह सामने ख़ड़ा हुआ है आधि आपको अडन भरती हुए भी बताएंगे हम इसकते हुए ब SS को त्रलोगद देख सकते हैं ये पूरा उसका ही ऎरिया यह देख सकते हैं आप लोग या फो बीडियो बनाना अलाव नहीं है फो टू मोटू कीचा जा सकता है इसलिए हम फीडियो थोड़ा सा कम बना रहें यहां की यह वापि सब्सक्राइब इसके वाइद देख सकते हैं यहां से मुण हो रहा है यहां से यह सामने को जा रही है आई यह वाड़ में हो चुका है इस यह सामने से कुछ ऐसा दिखता है अभी हमने आपको बता है यह देख लीजिए बहुपाल एरपॉर्ट यह सामने काफी दूर है वो हिलिकप्टर उताते हैं उड़ान भरते हैं वहां का एरिया देख सकते हैं आप लोग काफी खुश्वत तरीके से इसको बनाया गया इसको उपर की छट तो इस तरीके से लगाई गयी है यह से मान के चलो कि उपर कुछ छेक अलग से रख दिया हो बहुत ही ब्व्तियु बश्वीरी बनाया गया इसको देखा वहां पर उतर रहे हैं गारे से अंदर हम दूर से बता रहा हैं और दूर से ही कि सब कुछ बता रहा है आने का जाने का रास्ता व जढ़ाए इदे आने की आप लोग देख सकते हैं ये एक और नया उड़ा हुए हैं जिसने अभी उड़ान भरी है काफी हुच आई पे केमरे से दूर दिख रहा लाज और बहुत पास दिख रहा है वो लिकल गया, क्रास कर गया, आप लोग देख सकते हैं, ये जो ऐरो पिलेन वगरा आई थी अभी, ये उसमें जाके लगा था, और एक तरह की की गाड़ी है ये, इसको पर ये पूरा सांचा बनाए गया है, ये चल के और ये वाकायता वहीं पर खड़ा हो रहा है, सो गाईज देख सकते हैं आप लोग, ये उडान भरती हुई, उडान भरती हुई नहीं ये तो आई है अभी, ये बेक कर रही है, सौरी वो कन्फिस हो गई, लेकिन ये अभी आई है, ये देखो आप इस तरीके से, इस सामने बिलकुल, आप लोग देख सकते हैं, इसकी आवा पिलकुल सेहर की धाड़ की तरह हैं, काफी भतना का वाज है इसकी, इसकी इदर ही बेक कर रहा है, वो इसमें पब्लिक बेटे की सावारी बेटेगी, ये बेक करके आया इदर से ही, इसमें जो जातरी जाने के लिए है, वो उन लोग को बिठाया जाएगा, फिर वो उडान उडान भरेगी, वो देखो वो उसने उडान भरा, वो सामने वाले ने, हो गया बिलकुल हवा में, वो जो फायर हो गया हवा में, एक नंबर भेतरीन, तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप बने रहे हमारे चैनल पर,